पंचाइट चुनाव नामंकन के लिए अधिये प्रमाद पत्र बनवाने वाले उमिद्वारों से सुविदा सुल्ख की नाम पर वसूली जा रही है मोटी रगम हुआ हंगामा जनपत चंदौली से बड़ी खबर सामने आ रही है जहां जनपत चुनाव नामंकन के लिए अधिये प्रमाद पत्र बनवाने वाले संभावित उमिद्वारों से ग्राम पंचायत सचीव इवन जला पंचायत करमचारियों द्वारा सुविदा सुल्ख के नाम पर मोटी रगम वसूल किये जाने का मामला सामने आया है एक एक प्रमाद पत्र के बद्रे दोसों की बजाया आठ आठ सो रुपे लिए जा रहे है इससे नाराज लोगों ने सदर ब्लॉक परिसर में जम कर हंगामा करते हुए नारे बाजी की इस दौरान अधिकारियों और करमचारियों प दोसे समझ पाटीश जी मैं यहां पर नोडीज बनवाने आया था जी यह पंचाया सदस का अधिका ने लाइट में लगा धूप में तो मैं देखा कि वहां पर घरीब मजदूर दलीद लगे हैं लाइट में और जा रहे हैं उनसे जब बनान दोजो सुरुपया बिना कोई स हम दो जिए जब बेंगा मकर न पत्र दाखिर करने वाले प्रत्याश वेजो को अन्य दस्तावीजों के साथ अधे प्रमार पत्र भी सलग्दू करना है ग्राम पंचायद सच्वी वर जला पंचायद की ओर से अधे प्रमार पत्र जारी किया जारा है लेकिन इसके लिए करमशारियों द्वारा मन मानी रकव वसुली की जारी है हंगामा कर रहे लोगों ने बताया कि करमशारियों द्वारा प्रती प्रमार्पत्र आठ सो रुपए की वसुली की जारी है इसको लेकर आपत की जताने पर प्रमार्पत्र बनाने सेंग कार कर दिया जारा है मजबूरी में प्रत्याश्यों पपनी जेट डिली करनी पड़ रही है इस पर रोक लगानी चाहिए हंगामा करने लोगों ने कहा कि सदर ब्लॉक का इकलौता मामला नहीं है बनकि जन्पत के अन्य ब्लॉकों में भी इसी प्रकार की वश्री जारी है अधिकारी चुप्ति साधे बैठे है